गाइस आज की video में मैं आपको बताऊंगा, अगर आप एक एसबीआई के यूज़र हैं then आप जो है अपना एटीएम कार्ड को ट्रैक करना चाहते हो तो इस video में गाइस मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपना एटीएम कार्ड को ट्रैक कर पाओगे एसबीआई को। यहाँ पे गाइस आपको कुछ नहीं करना है, बस सिंपल सा आपको गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर देना है। सर्च बार में इंडियन पोस्ट ट्रैकिंग लिख के सर्च कर देना है। जैसे ही आप सर्च करोगे आपके सामने पहली वाली वेबसाइट आ जाएगी। इस पहली वाली जो वेबसाइट है इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में जैसे ही इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको कंसोनमेंट नंबर मांगेगा। अब गाइस बेसिकली यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं कि जो कंसोनमेंट नंबर है वो हमें कहाँ से मिलेगा। तो गाइस मैं आपको बता दूँ, इस पर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखी है, उसका लिंक ऊपर आई बटन में मिल जाएगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो आप उस वीडियो को देखिए और आपको यहाँ पे कंसोनमेंट नंबर मिल जाएगा। और बेसिकली गाइस अगर आपका जो रजिस्ट्रेशन मोबाइल नंबर है उस पर भी यहाँ पर आपको कंसोनमेंट नंबर मिल जाएगा। कुछ इस तरीके से ट्रैकिंग नंबर दिया गया है, then इस तरीके से आपको मिल जाएगा। तो इसको आपको कॉपी कर लेना है और कॉपी करने के बाद में यहाँ पे पेस्ट कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पे जो कैप्चर कोड दिया गया है इसमें को यहाँ पे फिलअप कर देना है, then search bar पे क्लिक कर देना है। जैसे ही सर्च करोगे कुछ थोड़ा सा लोडिंग लिया जाएगा, तो आपको यहाँ पे वेट करना है, कुछ भी यहाँ पे बैक नहीं करना है गाइस। Then guys फिर इस तरीके का आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे गाइस ये जो है ये आपकी बेसिकली डिटेल की आपका डेबिट कार्ड कहाँ कहाँ पर पुगा है, then किस किस तारीख को कहाँ पर था। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसे क्या देखना है। नीचे में आना है, यहाँ पे आपका जो आइटम है वो चार तारीख को बुक हुआ था, देख सकते हो नोएडा, यानी कि नोएडा में बुक हुआ था। उसके बाद में यहाँ पे नोएडा से फिर नोएडा में आया, उसके बाद में नोएडा से डिस्पैच हुआ, ठीक है। और न्यू दिल्ली यहाँ पे जो है यहाँ पे रिसीव हो चुका था, पाँच तारीख को न्यू दिल्ली में था ये। उसके बाद में यहाँ पे फिर से न्यू दिल्ली से डिस्पैच कर दिया है पाँच तारीख को, और पाँच तारीख को फिर से यहाँ पे डिस्पैच कर दिया आइटम को। मतलब गाइस यहाँ पे इन्होंने दे रखा है। उसके बाद में छः तारीख को हमारा जो है भोपाल में था। उसके बाद में यहाँ पे दस तारीख को हमारा यहाँ पे जो है छपेड़ा में आ चुका था। उसके बाद में हमारा जो आइटम है वो डिस्पैच हो चुका है और यहाँ पे जो डिलीवरी लोकेशन है वो कंफर्म हो चुकी है, देख सकते हो हमारे जो भी पोस्ट ऑफिस है उसका नाम यहाँ पे दिया गया है। और गाइस यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, ये जो है ग्यारह तारीख को हमारा डेबिट कार्ड है वो हमारे बाई पोस्ट आ चुका है। Then मैं यहाँ पे पोस्ट ऑफिस जाके हमारा डेबिट कार्ड ले सकता हूँ। उसके बाद में अगर आप नहीं जाना चाहते हैं तो वो यहाँ पे स्वयं घर पर भी आके आपको जो एटीएम कार्ड है वो दे देंगे। लेकिन गाइस यहाँ पे काफ़ी देर हो जाएगी क्योंकि वो यहाँ पे डेबिट कार्ड तब देने आएंगे जब दो चार प्रोडक्ट उनके पास आएंगे। तो गाइस मेरी सलाह है कि आप एक बार से पोस्ट ऑफिस में फ़ोन लगा लीजिए या फिर खुद पोस्ट ऑफिस जा करके अपना डेबिट कार्ड यहाँ पे ले सकते हैं। तो गाइस I hope आप समझ चुके होंगे कि किस तरीके से जो है यहाँ पे एसबीआई का जो एटीएम कार्ड है उसको ट्रैक किया जाता है। Then आपका जो डेबिट कार्ड है वो यहाँ पे आपको मालूम पड़ जाएगा।